हाई फ्रेंद्स वेल्कूम टू फार्सेन क्रेशन बूटीक देखिए इसीसिन में जो देख रहे हैं उस तरह का फ्रेंट्स भी क्या- इसके अंदर दोड़ी प्लस बल से जो डिजाइन बन रहा है इस तरह का डिजाइन बनेगा तो यह डिजाइन किस तरह से बनते हैं यह हम आज आपको बना के दिखाते हैं इससी बुटीग में ठीक है देखिए इसके लिए यह जो वाइट कलर का जो पजामा का कपड़ा है को हमने देखिए दो इंच से इस तरह से देखिए पहले जो डोली बनी है यह इससे इस तरह काट लिया cc के बराबर इसके बाधब देखिए यह जो हैंड का स्लीप है यह ग्राथ है है मिडिल से हमने कट किया है उसके बाद देखिए इस तरह से बढ़ाएंगे दो-दो करके स्टार्टिंग में पहले दो-दो करके इस तरह से पिन लगा ले इसके बाद देखिए एकिंग्स के गैप छोड़ देंगे इस तरह से मार्क लगाएंगे तो इसके बाद दो बैठेगा यह आपको ध्यान रखना होगा उसके बाद आपको एकिंग्स के गैप छोड़ना होगा इस तरह से यह पूरा जो हैंड को मिडिल से आधा-धा करके हैंड का स्लीब निकालके आधा-धा कर लिया या फिर आप ऐसे लिए दो कपड़े को एक कपड़े में इस तरह से बैठाई यह उसके बाद अलग कपड़े लगाएंगे यह भी हो सकता है हैंड थिलीप आप आभी नाहीं काट सकते हो स्लीप नहीं काटके ऐसे ही बार्डर में बैठाने के बाद लिए पी फिनिशिंग दी जाएगी जब यह सिलाय हम करेंगे आपको ध्यान रखना होगा यह सिंगल जा रही है उसके बाद जब हम पॉइंट पर आएंगे यह देखिए यहां पर दो बार पीछे करके दो बार हम इस तरह से लगा लेंगे देखिए एक इंस के चोड़ के यह हमने एक साइड में इस तरह से देखिए पूरा लगा दिया अब यह दूसरा साइड का जो कप्रा हमने लिया है मिडिऴ में फिन चिलेंगे उसके बाद से स्टीच करेंगे मिडिव में इस तरह से देखिए बडाबर से बैठाएंगे से पिन प्रफकरने के बाद इसे सिलना होगा थो आपका मिडिव में जी आप हम चान जो चहांते हो चाह सकते हो यह तो चाहते हैं यह डाया फ़ी तीन भी wellness आप चौड़ सकते हो किसे हैं आप कि मैंने कहां बैठाके अभेसे सिल लेंगे एक इंच के गैप छोड़ा है अभी देखिए आपको ख्याल रखना होगा एक इंच के गैप आप स्टार्टिंग से इंडिंग तक बराबर रखीगा नहीं तो मिडिल में हो सकता है ड्रेडिंग हो जाए या पिया ज्यादा हो जाए तो ठीक है इस तरह से देखिए इसे धीरे से साबधानी से करना होगा क्यूंकि आपका यह जो तुकड़ा है जो आपने हमने कट किया है जो डोरी है वो नीचे है ठीक है वो पलट सकती है इसलिए आपको यह ध्यान से करना होगा क्यूंकि दो डोरी आसानी से बैठे इस तरह से आपको जहां पर हमने देखिए यहां पर आएंगे जब डोरी के उपर हम दो बार बैक करेंगे करके फिर से हम यहां पर लॉक कर देंगे इससे यह खुलेगा नहीं दुबारा कभी भी साइट से हम सिंगल सिलाई लेते हुए छल रहे है ठीक है एक-एक को दबा के लेखिए हाथ से अच्छी से दबा के इससे पूरा सिल लेते है इसके बाद देखिए देखिए हमारा सिलाई कम्प्लीट हो गया है इसके बाद देखिए यहां पर हमें इस तरह का पर्ल अटाच करेंगे वाइट कलर के धागे ले लिया देखिए बहुत बड़ा साइज का यह जो पर्ल है अब एक बाद बताए यह फ्रॉंड में जो आप देख रहे हैं यह लगाने के बाद हमने इसके मोहुरी में देखिए दो साइड में वाइट कलर का पोर्टी लगा दिया है जो बॉर्डर आप कह सकते हो वाइट कलर का बॉर्डर उसके बाद देखिए इस डोरी का मीडिल बराबर में देखिए इस तरह का इससे डोरी को हम लगा रहे हैं आपको सेंटर मार्क करना होगा उसके बाद देखिए तो बार फिफ़ से इसके अंदर तीन बार अभी ये बैक करेंगे और गाट लगाएंग चार और हो गया इसको को हम पीछे ले जा के लुख किजिए गा इस तरह से पीछे ले जाके देखिए लॉक कर दिया तो हर बार आप मोती लगाएंगे पर लगाएंगे तभी आपको देखना पड़ेगा आपको सेंटर आ जाए है है कि कि आपको सेंटर नहीं तो यह सीधा-सीधा नहीं चलेормे लिए देची के अंधर िधर से हम तीन बार इस तरह कि यह आसानी से कभी भी छूटेगा नहीं यह फोर टाइम हो गया देखिए से नीचे ले जाके पीछे से लॉग कर देंगे और एक बार ज्यादा ले लिया कोई बात नहीं कम मर्द लीजिएगा ज्यादा हो तो कोई बात नहीं आप जिसके लिए बना रहे हो उसको सैटिस्फेक्शन आना चाहिए वो कितनी बार भी पहने यह तूटे ना ठीक है इस तरह से आप कीजिएगा तो अच्छा आएगा इस तरह से देखिए हर एक में सब में हम पर लगा देते हैं उसके बाद दिखाते हैं इसका फाइनल लुक इस तरह से आता है देखिए इसका फाइनल लुक, बहुत ही ये फिलाल तो ये ड्रेस जो है, इसका है बहुत ही सुंदर है, औरेंज और वाइट के साथ, बांधिनी पिंट स्टायल में, देखिए हम दिखाते हैं, क्यूट से, देखिए हमारा कीश्टी कस्टमर इसके लिए है, ये बहुत ही सब्सक्राइब आपको अगर परसंद आए तो आप भी लाइक शेयर क्यों मन कीजिए ठैंक यू